नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 19 और 20 अप्रैल मकर राशि के महाराशि फल के बारे में। दोस्तों, चाहे कोई भी जान लगा दे, लेकिन दोस्तों आज का यह घटना कोई नहीं रोक सकता। जी हाँ दोस्तों, यह घटना होकर रहेगा और जो भी आपके दुश्मन हैं, जो भी आपके विरोधी वर्ग हैं, वो सोचेंगे कि यह अनर्थ कैसे हो गया। जी हाँ दोस्तों, आप सभी को बता दें कि आपकी राशि में, आपकी कुंडली में अब ग्रहों की परिवर्तन हो चुका है, जिनके कारण दोस्तों आप सभी के जीवन काल में पांच बड़ा अनर्थ वाली घटना होगी। जी हाँ दोस्तों, कहने का तात्पर्य वह है कि दोस्तों जो घटना आपने कभी सोची नहीं थी, जो घटना आपने कभी सपने में भी नहीं सोचा होगा, दोस्तों वे बड़ी घटना अब आप सभी के जीवन काल में होने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों जाहिर सी बात है कि सभी दुश्मन, सभी जलने वाले व्यक्ति कहेंगे कि ये तो अनर्थ ही हो गया, इनके जीवन काल में इतनी बड़ी खुशखबरी आखिर कैसे मिल गई, कैसे इनका जीवन अचानक से बदल गया। जी हाँ दोस्तों, आप सभी के जीवन काल में जो ग्रहों की स्थिति बनने वाली है, उनके कारण दोस्तों आप सभी के जीवन काल एक झटके में बदल जाएगा। जी हाँ दोस्तों, और सभी लोग देखते ही रह जाएंगे। परंतु दोस्तों हम आप सभी को बता दें कि यह आज की इस वीडियो में हम जो जानकारी, जो महत्वपूर्ण बात हम आपको बताने वाले हैं, जो महत्वपूर्ण सावधानी आपको बताने वाले हैं दोस्तों, उन्हें आप भूलकर भी मिस ना कीजिएगा, क्योंकि दोस्तों अगर आप इन्हें मिस कर देंगे तो दोस्तों हाथ में आया ये मौका आपके जीवन काल से जा सकता है। जी हाँ दोस्तों, जिसे फिर से आप वही स्थिति में रह जाएंगे जिनमें आप पिछले कई समय से चल रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों आप सभी को बता दें कि अब आप सभी के जीवन काल में शुक्र और गुरु की स्थिति बहुत ही प्रबल संभावनाएं दिखाई दे रही है, जिनके कारण दोस्तों आप सभी के जीवन काल में पांच बड़ा अनर्थ होगा। यानी कि दोस्तों पांच बड़े क्षेत्रों से आपको अचानक धन लाभ की प्राप्ति होगी। अचानक ऐसे स्वीकृति मिलने वाली है जिनसे कि दोस्तों आप सभी का जीवन रातों रात बदल जाएगा। जी हाँ दोस्तों, आप सभी को बता दें कि पहले से ही मंगल आपके कुंडली के लिए शुभ स्थिति में थे, लेकिन दोस्तों जहां शुक्र और गुरु की स्थिति बन गई, उनमें आपको बहुत ही बड़ी ऐसी संभावना मिलेंगे जिनसे दोस्तों आप सभी का जीवन देखते ही देखते बदल जाएगा। परंतु दोस्तों हम आप सभी को एक बात बताना चाहेंगे कि अगर आप आज की इस वीडियो को मिस कर देंगे, अगर आप इन्हें स्किप कर देंगे तो दोस्तों आप अपने जीवन काल की वह सबसे बड़े महत्वपूर्ण पल से मिस हो जाएंगे, जिन्हें पाने के लिए आप पिछले समय से मेहनत कर रहे हैं, जिन्हें पाने के लिए आप पिछले कई समय से कर्म कर रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, हम आप सभी को बता दें कि मंगल की स्थिति पहले से आपके जीवन काल में शुभ है, जिनके कारण दोस्तों आपके सोचने की क्षमता में बहुत ही गति आई है। और साथ ही साथ दोस्तों गुरु यानी कि दोस्तों देव गुरु बृहस्पति, धन के देवता भगवान श्री हरि विष्णु जी आप सभी के जीवन काल में प्रसन्न होने वाले हैं। और साथ ही साथ दोस्तों शुक्र यानी कि देवी माँ लक्ष्मी की वास आप सभी के जीवन काल में अब प्रारंभ होने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, और दोस्तों यह तीन देवी देवताओं का आशीर्वाद आप सभी के जीवन काल में होना यानी कि दोस्तों आपके कर्मों का फल आपको मिलना तय है। जी हाँ दोस्तों, अब आपके कर्मों में बहुत ही बड़ा तूफान आएगा। जी हाँ दोस्तों, और दोस्तों ऐसे में आने वाले दो दिनों के अंदर आपको कुछ बातों को ध्यान में रखना बहुत ही आवश्यक होंगे। दोस्तों इस वीडियो में हम जानेंगे हर एक बात बहुत ही विस्तार तरीके से, तो दोस्तों आप वीडियो को बिल्कुल ही मिस न करें और दोस्तों शुरू से अंत तक ध्यान से देखिएगा। साथ ही साथ दोस्तों इनमें आप सभी महत्वपूर्ण जानकारी के बारे में भी जानेंगे कि यह समय आपको किन किन क्षेत्रों को लेकर सावधान रहने होंगे, कौन से कार्य आपके लिए भाग्यशाली होंगे और किन क्षेत्रों में आपको कार्य करने से लाभ की प्राप्ति होगी। और भगवान माँ लक्ष्मी जी के असीम आशीर्वाद से आपके घर के माहौल में, पारिवारिक जीवन में, आपके प्रत्येक क्षेत्र में क्या-क्या सुधार होंगे, तो दोस्तों अंत तक देखिएगा। उससे पहले दोस्तों जो व्यक्ति वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से जय माँ लक्ष्मी लिखेंगे, दोस्तों माँ लक्ष्मी जी की असीम आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त होगा। जीवन काल में खुशियां आना प्रारंभ हो जाएंगे। तो दोस्तों जरूर लिखिएगा। और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेलेक्ट कर लें। तो दोस्तों बात करते हैं, शुरुआत करते हैं श्री कृष्ण जी के एक बहुत ही मूल्यवान ज्ञान से, एक बहुत ही अच्छे विचार से, जो कि दोस्तों आपको आने वाले जीवन काल में यह बातें आगे चलकर बहुत ही कामयाबी देने वाले साबित होंगे। एक बार की कथा है, देव ऋषि नारद और ऋषि अंगारा कहीं जा रहे थे। रास्ते में उसकी नजर एक मिठाई की दुकान पर पड़ी। दुकान के नजदीक ही जूठी पत्तलों का ढेर लगा हुआ था। उस जूठन को खाने के लिए जैसे ही एक कुत्ता आता है, वैसे ही उस दुकान के मालिक उसको जोर से डंडा मारता है। डंडे की मार खाकर कुत्ता चीखता हुआ वहां से चला जाता है। ये दृश्य देखकर देव ऋषि को हंसी आ गई। ऋषि अंगारा ने उनसे हंसी का कारण पूछा। नारद बोले, हे ऋषिवर, यह दुकान पहले एक कंजूस व्यक्ति की थी। अपनी जिंदगी में उसने बहुत सारा पैसा इकट्ठा किया और इस जन्म में वो कुत्ता बनकर पैदा हुआ और यह दुकान मालिक उसी का पुत्र है। देखो, जिसके लिए उसने बेशुमार धन इकट्ठा किया, आज उसी के हाथों से उसे जूठा भोजन भी नहीं मिल सका। कर्मफल के इस खेल को देखकर मुझे हंसी आ गई। जी हाँ दोस्तों, मनुष्य को अपने शुभ और अशुभ कर्मों का फल जरूर मिलता है, बेशक इसके लिए उसे जन्मों जन्मों की यात्रा क्यों न करनी पड़े।
जी हाँ दोस्तों, अगर आप हमारे इन बातों से सहमत हैं, श्री कृष्ण जी के अच्छे ज्ञान से सहमत हैं, तो दोस्तों वीडियो को एक प्यारा सा लाइक अवश्य कर दें और इनके लिए लिख दें जय श्री कृष्ण, राधे राधे।
तो आइए दोस्तों, इसी के साथ बात करते हैं कि माँ लक्ष्मी जी की कृपा से आपके आने वाले जीवन काल में कौन-कौन से बड़े बदलाव होने वाले हैं, अगले दो दिनों के अंदर में कौन-कौन से बड़े चमत्कार होने वाले हैं और दोस्तों आपको कौन सी विशेष बातों को ध्यान रखना होगा, कौन सी महत्वपूर्ण उपायों को करनी है जैसे कि दोस्तों आपके घर में माँ लक्ष्मी धन बरसाते रहे। दोस्तों माँ लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से आपकी ग्रह कुंडली बहुत ही सकारात्मक बनी हुई है। आप जिस कार्य में हाथ आगे करेंगे दोस्तों आपको सफलता मिलना तय है। आपकी कोई खास योग्यता और काबिलियत लोगों के सामने आएगी। समय का सदुपयोग करना आपकी क्षमता पर निर्भर करता है। आज का दिन खास तौर पर महिलाओं के लिए बहुत ही अनुकूल बनी हुई है। इन्हें अपना लक्ष्य हासिल करने में सफलता मिलेगी। साथ ही साथ दोस्तों अपनी भावनाओं पर नियंत्रण रखें ताकि कोई भी परेशानी आने पर घबराने की बजाय उसका समाधान ढूंढें, आपको अवश्य सफलता मिलेगी। बिजनेस में भी बेहतरीन ऑर्डर या डील होने की संभावना बनी हुई है। सहज तरीके से इन्हें हल करने का प्रयास करें। नौकरी में किसी प्रोजेक्ट में सफलता मिलेगी। साथ ही साथ दाम्पत्य जीवन में चल रही समस्याओं का हल मिलेगा। परिवार के साथ धार्मिक आध्यात्मिक स्थल पर जाने का भी अवसर मिलेगा। दोस्तों योजनाबद्ध तरीके से कार्य संपन्न होते जाएंगे और आप काफी हद तक सुकून महसूस करेंगे। कोई पेमेंट आदि मिलने से आर्थिक स्थिति बेहतर होगी। के साथ साथ दोस्तों आपको इन दिनों में माँ लक्ष्मी जी की कृपा से और आपके अच्छे कर्म प्रधान होने के कारण दोस्तों आपके घर में ऐसी खुशखबरियां, ऐसे शुभ समाचार दस्तक देने वाले हैं जिससे कि दोस्तों आपका पूरा परिवार खुशी से झूम उठेगा। दोस्तों आप अपनी गतिविधियों को नया रूप देने के लिए कुछ रचनात्मक कार्य करेंगे, जिस लक्ष्य को हासिल करने के लिए आप काफी समय से प्रयासरत थे, आज उसके अनुकूल परिणाम हासिल हो सकते हैं। मनोबल तथा आत्मविश्वास भी भरपूर रहेगा। आपने कुछ समय से जो लक्ष्य निर्धारित किया है आज उस पर काम करने का उत्तम समय है। संतान को भी कोई उपलब्धि मिलने से घर में खुशी भरा वातावरण रहेगा। साथ ही किसी रुके हुए कार्य में भी गति आएगी। इनके साथ साथ दोस्तों आपको इन दिनों में कुछ सावधानियां भी देखकर चलनी होगी। कोई भी कार्य करने से पहले उसके सभी पहलुओं पर अच्छी तरह सोच विचार अवश्य करें। पड़ोसियों के साथ व्यर्थ के वाद विवाद से दूर रहें। ध्यान रखें कि दूसरों के मामले में हस्तक्षेप करने से आपकी ही मान सम्मान में भी कमी आ सकती है। बेहतर होगा कि अपने काम से ही मतलब रखें। घर के बड़े बुजुर्गों की सलाह व सहयोग का भी अवश्य अनुसरण करें। इसमें आपको कई प्रकार के सफलता मिलेंगे। व्यावसायिक गतिविधियां निर्विघ्न ही चलती रहेगी। सहयोगियों तथा कर्मचारियों का भी पूर्ण रूप से साथ मिलेगा। आलस के कारण काम न टालें, बल्कि कार्य को समय पर अनुसार पूर्ण करने की कोशिश करें। इस समय व्यावसायिक पक्ष में कुछ महत्वपूर्ण स्थितियां बन रही है, इसलिए गंभीरता के साथ अपने कामों को अंजाम दें। धीमी गति से चल रहे काम में अब सुधार आएगा। समय मार्केटिंग संबंधी कार्य को पूरा करने के लिए बहुत ही अनुकूल है। आपको उचित सफलता मिलेगी। व्यवसाय में उत्पादन क्षमता में सुधार आना शुरू होगा। आर्थिक स्थितियां में भी बेहतर होगी। इसमें मार्केटिंग से संबंधित कार्यों को निपटाने की कोशिश करें।
प्रॉपर्टी से संबंधित व्यवसाय में कोई बेहतरीन डील होने की संभावना है, लेकिन अपनी पारिवारिक गतिविधियों को किसी के समक्ष भी जाहिर न करें। युवाओं को कारोबार संबंधी प्रयास सफल रहेंगे। किसी की सलाह पर विश्वास करने से पहले उसके सभी पहलुओं पर ध्यान देना भी जरूरी है। दोस्तों, अब बात करते हैं आपके लव लाइफ के बारे में। वैवाहिक संबंधों में मधुरता रहेगी, प्रेम संबंधों में भी भावनात्मक नजदीकियां बढ़ेगी। पति पत्नी के संबंधों में नजदीकियां बढ़ेगी। अपने लव पार्टनर को मैरिज के लिए प्रपोज करने का उचित समय है। पारिवारिक वातावरण उचित बनाए रखने के लिए आपका योगदान जरूरी है। बेहतर होगा कि परिवार के साथ कोई मनोरंजन संबंधी प्रोग्राम बनाएं। दोस्तों, आपके स्वास्थ्य के बारे में बात करें तो स्वास्थ्य उत्तम रहेगा। उचित दिनचर्या और खानपान आपको स्वस्थ और ऊर्जावान बनाकर रखेंगे। गैस और बदहजमी की वजह से शरीर में सुस्ती और थकान रहेगी। खानपान संतुलित रखें। नसों में खिंचाव और दर्द की समस्या बढ़ सकती है। व्यायाम और योगा पर ध्यान देना बहुत ही जरूरी है। दोस्तों, अब बात कर लेते हैं आपके उपाय के बारे में। दोस्तों, इन उपायों को करने से माँ लक्ष्मी की कृपा बनी रहती है। शुक्रवार के दिन माँ लक्ष्मी को लाल बिंदी, चुनरी, चूड़ियाँ सहित अन्य सोलह श्रृंगार अर्पित करें। इससे सौभाग्य की वृद्धि होती है, साथ ही पति की उम्र लंबी होती है। शुक्रवार के दिन लक्ष्मी स्रोत, कनक धारा स्रोत या फिर श्री सूत का पाठ करें। इससे आपके सभी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाएंगे। दोस्तों, अब बात करते हैं आपका भाग्यशाली रंग और भाग्यशाली अंक क्या है। दोस्तों, आपका भाग्यशाली रंग आसमानी है और भाग्यशाली अंक छह है। दोस्तों, माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त हो। सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में जय माँ लक्ष्मी जरूर लिखें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।